हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra Purohit और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जहां पर मैं वीडियोस अपलोड करता हूं फॉर Engineeringmathematics BSc student. मैं Infinite Series पढ़ा रहा हूं, जहां पर मैंने आपके सामने बताया था कि जो Infinite Series होती है वो कब हमारे पास कन्वर्जेंट होती है और कब डाइवर्जेंट होती है। प्लस यहां पर मैंने ऑल्टरनेटिंग सीरीज भी बताया था एंड उसके बारे में मैंने काफी सारे वीडियोस अपलोड किए, तो आप आई पे जाके देख सकते हैं। इस आज मैं आपके सामने आबेल और डिरिचले का जो कंसेप्ट है वो समझाना चाह रहा हूं कि वो सीरीज में कैसे अप्लाई होता है। अगर हमारे पास दो सीक्वेंस का प्रोडक्ट की कोई सीरीज दे रखी है और आपको यह पता लगाना है कि यार वो हमारे पास कन्वर्जेंट होगी या नहीं होगी, तो इसके लिए यहाँ पे हमारे पास आबेल और डिरिचले जो है वो कंसेप्ट लगता है, मतलब इन दोनों थ्योरम के कंसेप्ट लगते हैं, वो क्या होते हैं और कैसे हम पता करेंगे कि ये सीरीज हमारे पास कन्वर्जेंट होगी कि नहीं होगी। तो यार ये सब मैं पढ़ाने वाला हूं, तो सुन देखिए। सबसे पहले डिरिचले थ्योरम के बारे में कि अगर हमारे पास कोई दो सीक्वेंस है U N and V N, उसके प्रोडक्ट की कोई भी Infinite Series है वो कन्वर्जेंट होगी यदि पहली वाली जो सीक्वेंस है वो मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग होनी चाहिए और जीरो पे टेंड करनी चाहिए, एंड जो सेकंड वाली वीएन सीरीज है इसका जो एसओपीएस है वो हमारे पास क्या होना चाहिए, बाउंडेड होना चाहिए। अगर ऐसा होता है तो ये जो सीरीज होती है ये हमारे पास क्या कहलाती है, कन्वर्जेंट कहलाती है। एग्जांपल लेते हैं, इस summation n is equal to 1 to infinity minus 1 power n minus 1 1 upon n। तो अगर आप यहां पे यूएन को ले लें 1 अपॉन एन, राइट, हमने ये ले लिया 1 अपॉन एन, एंड वीएन को ले लें आप यहां पे माइनस का 1 पावर एन, राइट, मैं ये ले लेता हूं, राइट। तो सुन, हम जानते हैं कि जो पहली वाली सीक्वेंस है 1 अपॉन एन, ये हमारे पास मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है और एन टेंड्स टू इन्फाइनाइट पे जीरो पे जा रही है। अगर मैं इसकी बात करूं तो यार इसका जो एसओपीएस, अगर मैं आपके सामने बोलूं कि इसका जो एसओपीएस है वो हमारे पास क्या आएगा, minus one one minus one one minus one, इस तरह से हमारे पास चलता है। तो आप देखेंगे इसका जो एस वन आएगा वो माइनस वन आएगा, एस वन इसका जो एस टू आएगा वो जीरो आएगा, इसका जो एस थ्री आएगा, अल्टीमेटली क्या होता है एस टू जो होता है वो फर्स्ट टू टर्म का सम है, है ना, तो जीरो हो जाएगा। एस थ्री जो होगा वो फर्स्ट थ्री टर्म का सम आएगा, तो वो वापस हमारे पास क्या जाएगा, माइनस वन। तो इस तरह से हमारे पास यहाँ पे क्या आएगा, इसका एसओपीएस आएगा, राइट। तो इसका जो एसओपीएस की जो टर्म आएगी वो हमारे पास आएगी minus one zero minus one, इस तरह से हमारे पास आएगी। और यार ये हमारे पास क्या होगी, बाउंडेड होगी, उसका जो रेंज आएगा उसमें जीरो और माइनस वन आ रहा है, तो इसका जो रेंज सेट है वो बाउंडेड है, मतलब ये जो एसओपीएस होगा ये हमारे पास क्या होगा, बाउंडेड होगा, मतलब वीएन हमारे पास बाउंडेड है और यूएन हमारे पास मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है और जीरो को टेंड कर रहा है, मतलब इसका जो प्रोडक्ट होगा वो हमारे पास क्या होगा, कन्वर्जेंट होगा by the Dirichlet's theorem, right. अब बात करेंगे सुन के हमारे पास जो आबेल थ्योरम होती है वो क्या बोलती है, राइट। तो आबेल थ्योरम भी इसी टाइप के कंसेप्ट पे होती है, पर यहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है कि अगर हमारे पास दो सीक्वेंस उसका प्रोडक्ट कन्वर्जेंट कब होता है, मतलब उसका प्रोडक्ट का जो Infinite Series होता है वो कन्वर्जेंट कब होता है, अगर पहला जो हमारे पास फर्स्ट जो यूएन सीक्वेंस है ये मोनोटोनिक होना चाहिए और बाउंडेड होना चाहिए। वहां पे क्या था, डिरिचलेट में क्या था कि अगर हमारे पास मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है और जीरो को हमारे पास टेंड कर रही है, यहां पे ऐसा जरूरी नहीं है। यहां पे क्या है, या तो डिक्रीजिंग हो इंक्रीजिंग हो चलेगा, है ना, बट वो बाउंडेड होनी चाहिए, है ना।
सेकंड हमारे पास ये कि जो वी एन है ये हमारे पास क्या होना चाहिए, कन्वर्जेंट सीरीज होनी चाहिए, राइट। अगर ऐसा होता है तो इनका जो प्रोडक्ट होगा उससे बनने वाली Infinite Series हमारे पास क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी। एग्जांपल लेते हैं। जैसे हमारे पास ये कोई आ, दे रखी है Infinite Series, अगर मैं इस Infinite Series में देखूं तो वन अपॉन एन स्क्वायर, अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो सुन एक तो यू एन ले और एक वी एन, दो सीक्वेंस ले हम, है ना। तो सुन वन अपॉन जो एन स्क्वायर आएगा ये हमारे पास क्या आएगा, है ना, मैंने इसको ले लिया वी एन को ले लिया वन अपॉन एन स्क्वायर और यू एन को ले लिया मैंने one plus one by n power minus n. तो सुन इसको अगर आप देखें तो इसको मैं अगर ढंग से लिखूं तो यार यहाँ पे मैं चलो एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा नीचे लिख लेता हूँ। इसमें अगर मैं ढंग से लिखूं यहाँ पे तो अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो यार ये हमारे पास आएगा one upon one plus n power n, और अगर आप देखें ये सीक्वेंस हमारे पास क्या होगी, मोनोटोनिक होगी और एन टेंड्स टू इन्फिनिटी पे ये हमारे पास वन बाय ई को चली जाएगी। इसका मतलब ये हमारे पास क्या है, मोनोटोनिक भी है और बाउंडेड भी है। अब अगर बात करें वी एन के बारे में तो वी एन हमारे पास यहाँ पे वन अपॉन एन स्क्वायर ले लिया। तो अगर मैं इसकी Infinite Series की बात करूं, राइट, तो सुन इसकी जो Infinite Series होगी ये पी सीरीज से हमारे पास क्या होती है, कन्वर्जेंट होती है। तो हम जानते हैं ये कन्वर्जेंट है, ये बाउंडेड है, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट होगा वो हमारे पास Abel's Test से क्या हो जाएगा, कन्वर्जेंट होगा। इसको हम इस तरह से इजीली प्रूव कर सकते हैं। अब सुन यहाँ पे एक क्वेश्चन दे रखा है, आपसे पूछा रहा कि test the convergence of the following series. तो हम क्या करते हैं, सुन यहाँ पे सबसे पहले मैं ले लेता हूँ U N n power one by n ले लेता हूं और वी एन ले लेता हूं सुन sine n upon n square. अगर मैं इसको देखूं तो इसमें ये हमारे पास क्या है, मोनोटोनिक भी है एंड ये बाउंडेड भी, एन टेंड्स टू इन्फिनाइट पे इसकी वैल्यू हमारे पास क्या आएगी, वन आएगी और सुनिए मोनोटोनिक भी है। सब बात करते हैं वी एन के बारे में कि क्या जो हमारे पास समेशन वी एन है ये कन्वर्जेंट है कि नहीं। तो हम जानते हैं कि हमारे पास इसकी जो वैल्यू होती है वो वन अपॉन एन स्क्वायर होती है और हम जानते हैं कि ये जो सीरीज है ये हमारे पास one upon n square by the P series test convergent होती है। इसका मतलब जो sine n upon n square जो सीरीज होगी ये हमारे पास क्या होगी, कन्वर्जेंट होगी। मतलब ये कन्वर्जेंट है, ये बाउंडेड है, तो इन दोनों का जो प्रोडक्ट आएगा वो क्या आएगा, सुन इन दोनों का जो प्रोडक्ट आएगा वो आएगा n one by n power one by n sine n upon n square जो आएगा, मतलब इन दोनों का जो प्रोडक्ट आएगा, मतलब यू एन वी एन की जो वैल्यू आएगी यार वो हमारे पास क्या आएगी, कन्वर्जेंट आएगी बाय द आबेल थ्योरम, है ना। आगे बढ़ते हैं, सुन एक और समझाने की कोशिश करता हूँ। हमारे पास जैसे क्वेश्चन दे रखा, वैसे मैंने बता चुका हूँ इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो ऑलरेडी मैं ले चुका हूँ, अगर आपने नहीं देखे तो आप आई पे जाके देख सकते हैं। पर इसको हम कैसे आबेल थ्योरम से प्रूव करेंगे कि हमारे पास कन्वर्जेंट है या नहीं है। तो सुन हम क्या करेंगे यहाँ पे, अगर मैं आपके सामने बोलूँ कि n is equal to one से इन्फिनिटिव, ये आएगा n power four plus one minus n power four minus one upon n. इसमें हम क्या करते हैं, इसको रेशनलाइज कर लेते हैं, तो ये आएगा n power four plus one plus n power four minus one divided by n power four plus one plus n power four minus one. तो आप देख रहे हो सुनिए यहाँ पे a minus b into a plus b हमारे पास जो आ रहा है वो आ रहा है हमारे पास a square minus b square. तो n power four plus one minus n power four minus one ये हमारे पास टर्म आएगी, डिवाइडेड बाय ये आएगा n into n power four plus one plus n power four minus one. ये हमारे पास आप देखो एन पावर फोर से एन पावर फोर कैंसिल आ रहा है। एंड देन आप देखेंगे तो summation n is equal to one से इन्फिनिटी, अगर मैं इसको इस तरह से लिखूँ one upon n And two upon under root of n power four plus one plus n power four minus one. और अगर मैं यहाँ पे एक को यू एन ले लूँ, एक को वी एन ले लूँ, अगर मैं आपके सामने बोलूँ कि यू एन हमारे पास वन अपॉन एन है, तो हम जानते हैं ये हमारे पास क्या होता है, मोनोटोनिक होता है, और सुनिए बाउंडेड भी होता है क्योंकि एन टेंड्स टू इन्फिनिटी ये कहाँ जाएगा, जीरो पे जाएगा। इसी टाइप से अगर मैं वी एन की बात करूँ और वी एन मैं यहाँ पे ले लूँ like two upon n power four plus one, है ना, प्लस सुनिए आएगा n power four minus one, ये आएगा। अगर आप देखें इस सीरीज को, है ना, तो ये हमारे पास कन्वर्जेंट है कि नहीं है, तो सुन मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सीरीज लेता हूँ उसके कंपैरिजन में, है ना, कंपैरिजन टेस्ट लगाएंगे। तो सुन मैं यहाँ पे एक पी एन टाइप की सीरीज लेता हूँ जो कि one upon n square type की है, और अगर मैं यहाँ पे लूँ limit n tends to infinity V n upon P n लूँ, तो सुनो आप देखोगे इसकी वैल्यू हमारे पास फाइनाइट आएगी। अगर आप देखेंगे तो सुन वी एन हमारे पास ये आ रहा है limit n tends to infinity, ये आएगा two upon n power four plus one, है ना, plus n power four minus one, and इसमें पी एन को नीचे लूंगा तो ये उल्टा होकर ऊपर चला जाएगा एन स्क्वायर। इसमें जब एन पावर फोर को यहाँ पे कॉमन लोगे तो एन स्क्वायर से एन स्क्वायर कैंसिल और एन टेंड्स टू इन्फिनिटी इसकी वैल्यू हमारे पास वन आ जाएगी। तो सुनिए यहाँ पे हमारे पास क्या आनी चाहिए, नॉन जीरो फाइनाइट वैल्यू आनी चाहिए। अगर ऐसा होता है तो इन दोनों का जो बिहेवियर होता है वो एक जैसा होता है। हम जानते हैं बाय पी सीरीज ये कन्वर्जेंट है, इसका मतलब ये भी कन्वर्जेंट है, मतलब ये कन्वर्जेंट सीरीज है। मतलब अगर आप देखें तो समेशन वी एन जो होगा ये हमारे पास एक कन्वर्जेंट सीरीज है, और ये हमारे पास क्या है, सुन मोनोटोनिक, सुन ये हमारे पास क्या है, मोनोटोनिक है, बाउंडेड है, तो बाय Abel's Test इनका जो प्रोडक्ट होगा, है ना, वो हमारे पास क्या जाएगा, कन्वर्जेंट हो जाएगा, राइट। तो इस तरह से हम बहुत इजीली यहाँ पे इसको कर सकते हैं। सुन जब हम यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस की बात करते हैं तो वहां पे भी इस टाइप की हमारे पास थ्योरम्स होती है, जहां पर हम कोई भी अगर दो हमारे पास सीक्वेंस दे रही है तो उसका जो प्रोडक्ट का फंक्शन होता है वो हमारे पास यूनिफॉर्म कन्वर्जेंट होता है, होता है कि नहीं होता है। इसमें मैंने वीडियो अपलोड कर रखा है, अगर आपने नहीं देखा तो वो भी आप आई पे जाके देख सकते हैं। सुन test the convergence of the series, हमारे पास दे रखा है sine n upon n factorial. तो यार यहाँ पे हम कैसा पता करेंगे, देखो अब आपके एग्जाम में पता, अब आपको एग्जाम में पता कैसे पड़ेगा कि यहाँ पे डिरिचले लगाना है कि आबेल लगाना है। तो सुनो अगर हमारे पास कोई भी U N into V N type की अगर हमारे पास कोई सीरीज दे रखी है और उसमें एक सीरीज अगर हमारे पास कन्वर्जेंट है तो हम आबेल लगाएंगे। अगर हमारे पास दोनों में से एक भी कन्वर्जेंट नहीं है तो उस वाले केस में हम यहाँ पे लगाएंगे डिरिचले। तो सुनो आप देख रहे हो साइन एन और एन फैक्टोरियल इन दोनों में से कोई भी हमारे पास कन्वर्जेंट नहीं है, है ना? तो हम जानते हैं यहाँ पे कि अगर मैं आपके सामने यू एन ले लूँ one upon n factorial and V n ले लो अगर साइन एन, तो आप देख रहे हो सुन यहाँ पे हमारे पास यू एन जो आएगा ये हमारे पास मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग है, एंड सुन ये हमारे पास क्या आ रहा है, जीरो को टेंड भी कर रहा है। एंड जो वी एन है अगर उसकी बात करें तो वी एन हमारे पास यहाँ पे क्या होना चाहिए, बाउंडेड होना चाहिए, है।
इसका एसओपीएस।
एंड अगर बात करें वीएन के बारे में तो सुन यहाँ पे इसका जो एसओपीएस है, है ना, इसका जो एसओपीएस है वो हमारे पास क्या होना चाहिए, बाउंडेड होना चाहिए। तो जब इसका एसओपीएस लेंगे तो आप जानते हैं सीक्वेंस का एसओपीएस में एस वन आएगा, साइन एन वन, फिर sine n one plus sine n two, इस टाइप की हमारे पास यहाँ पे क्या आएगी, एसओपीएस आएगी। तो हम जानते हैं कि ये जो साइन है ये अल्टीमेटली हमारे पास माइनस वन से वन के बीच में ही लाई करता है। तो ये एस का जो एसओपीएस होगा वो हमारे पास क्या जाएगा, बाउंडेड हो जाएगा। तो इसका जो एसओपीएस है वो हमारे पास बाउंडेड है, ये हमारे पास क्या है, मोनोटोनिकली डिक्रीजिंग और एन टेंड्स टू इनफाइनाइट पे जीरो पे जा रहा था, इनका जो प्रोडक्ट होगा वो हमारे पास क्या आएगा, कन्वर्जेंट आएगा बाय the Dirichlet theorem. तो यार इस तरह से हम इसको बहुत इजीली यहाँ पे समझ सकते हैं और कर सकते हैं। सुनिए यार, ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए और इसको सॉल्व करने में आपको कितने सेकंड्स लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। इस टाइप के और भी अगर वीडियोस आप देखना चाह रहे हैं, पूरी की पूरी Infinite Series की प्लेलिस्ट आपको यहाँ जाके मिल जाएगी। अगर आप CSIR NET, GATE और IIT-JAM exam की तैयारी कर रहे हैं, अपने ShortTrick को बेहतर बनाना चाह रहे हैं, तो यहाँ जाके मेरी वीडियोस को देख सकते हैं और यहाँ जाके मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, bye bye.